गाइस, थंबनेल पे जहां आपने क्लिक किया है, सेम सवाल मेरे सब्सक्राइबर Instagram में पूछ रहे, साथ में जो Twiter हैंडल है वहां पे भी टैग कर रहे कि ather की जो व्हीकल है वो सस्ती हो गई है। जब थोड़ा सा एनालाइज किया तो मेरे को पता चला कि जो स्टेट सब्सिडी है वो तो बराबर चल रही है, उसमें कोई चेंजेस नहीं है, लेकिन जो सेंट्रल सब्सिडी है जिसको फेम टू सब्सिडी बोलते हैं वो थोड़ा सा अच्छा हो चुका है। 43,500 रुपीज़ का आपको सेंट्रल सब्सिडी मिलता था, but right now it's increased और अब आपको मिलता है 55,500 रुपीस का सेंट्रल सब्सिडी। और यही जो डिफरेंस है इसी कारण से आपकी जो प्राइस है ather 450X का वो आपको ऐसा देखने को मिल रहा है। एंड काफी लोग बोल रहे हैं कि यार दिल्ली में तो बहुत सस्ता हो गया, अगर मैं प्लस लेने जाता हूँ यानी जो कम वेरिएंट यानी जिसमें रेंज कम है अगर वो लेने जाता हूँ तो वो तो अंडर वन लाख आ जाती है, और अगर मैं 450X gen 3 लेता हूँ तो उसकी प्राइस भी अच्छी खासी कम हो चुकी है, एक लाख पच्चीस से एक लाख छब्बीस हजार की इसमें मिल जाती है। वैसे तो ये जो प्राइस आप लोग मुझे टैग करके बता रहे हो तो ये जो प्राइस है ये एक्स शोरूम प्राइस है, इसमें बहुत सारी चीजें इंक्लूजन नहीं है, जैसे रोड टैक्स, रजिस्ट्रेशन, इंश्योरेंस, ये सारी चीजें ऐड नहीं है। अगर ये सारी चीजें ऐड करोगे तो इसकी प्राइस ऑटोमेटिकली एक लाख पैंतालीस हजार तक आराम से चली जाती है। ये जो प्राइस जो वेबसाइट में आप देख रहे हैं, ये जो प्राइस है ये सिर्फ और सिर्फ एक्स शोरूम प्राइस है। हालांकि कुछ समय पहले तो ather इससे भी सस्ती पड़ रही थी, बट उसमें बहुत सारे वो ऑफर प्रोवाइड कर रहे थे, अभी के टाइम में वो ऑफर हट चुके हैं। तो अभी जो जो चीजें हैं सिर्फ वही वही मिलते हैं, यानी कि एक्स शोरूम प्राइस और जो आपको टैक्सेस लगते हैं वो पे करना है एंड then आपकी गाड़ी आपको मिल जाएगी। अभी के टाइम में अगर हम दिल्ली का एग्जांपल लेते हैं तो देखो ather 450 plus और ather 450x इनका जो प्राइस है वो सिमिलर है, लेकिन अपडेशन कहां पर है वो आपको बता देता हूँ। इनका एक प्रो पैक ऐड हुआ है, पहले था परफॉर्मेंस पैक, उसको आप अपडेट करके प्रो पैक कर दिया, नाम दे दिया। एंड पहले वो उन्नीस हज़ार दस रुपये का था, अभी वो चीज़ हो चुका है थर्टी थाउजेंड। और इसमें बहुत सारी चीज़ें इन्होंने ऐड की है, जैसे कि smart dashboard UI, all riding modes, Google map, auto hold, park assist, five year की Ather battery protection, Ather app, Ather connect pro features, Ather grid fast charging access, ये सारे फीचर्स ऐड किए। इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो इनके प्रो पैक में आते हैं, जो कि आपको लेना ही लेना पड़ता है ather 450X gen 3 के साथ, जिसमें ज़्यादा रेंज है। तो इसी कारण से अगर देखेंगे तो ओवरऑल जो प्राइसिंग है वो काफ़ी सही निकल के आती है। जब ये सारी चीज़ें अगर मैं देखता हूँ, लाइक अगर दिल्ली की बात करें पचपन हज़ार पाँच सौ का सेंट्रल सब्सिडी और साथ में आपको मिलता है स्टेट सब्सिडी अठारह हज़ार तीन सौ रुपये, तो टोटल ओवरऑल अगर प्राइसिंग की बात करें तो ather 450 plus की बात करें तो ninety eight thousand one hundred eighty three rupees का पड़ता है एक्स शोरूम प्राइस। और वही ather 450x gen 3 की बात करें तो ये ऑलमोस्ट पड़ता है one lakh twenty eight thousand four forty three rupees का पड़ता है। यानी कि अगर प्लस लेने का सोच रहे हो तो थोड़ा सस्ता मिल जाता है, बट ये मैंने सबके सब एक्स शोरूम प्राइस बताया। तो अगर आप सोच रहे हो ना कि प्राइस घट गया है, हाँ भाई घट गया है, लेकिन ये सब पॉसिबल हो पाया सेंट्रल सब्सिडी जो बढ़ चुकी है, पहले जो कम थी। दूसरी चीज Ather 450 plus and Ather 450x gen 3, ये जो प्राइस है इन दोनों गाड़ियों के ये पहले से ज्यादा बढ़ चुकी है, बट ये ज्यादा डिफरेंस इसलिए क्रिएट कर पा रहा है because of the central subsidy. I hope आपको समझ पाएगा। तो गाइस आज के वीडियो में इतना ही था, ज्यादा लंबा नहीं खींचेंगे, बहुत सिंपल रखेंगे, ज्यादा कुछ है नहीं इसमें समझने के लिए। सो गाइस इतना ही था आज के वीडियो में। Thank you so much for watching, bye bye.